नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। KK Pathak इन दिनों छुट्टी पर चल रहे हैं, जिसके बाद डॉक्टर एस सिद्धार्थ को शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव की जिम्मेदारी सौंपी गई है। जिम्मेदारी मिलने के बाद से उन्होंने अब तक कई सारे फैसले ले लिए हैं। इसी क्रम में एक और फैसला सुना दिया है, जिसके बाद विभाग में खलबली मच गई है। दरअसल यह साफ कर दिया गया है कि प्रदेश के सरकारी विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों को प्रशिक्षण के बाद ही वार्षिक वेतन वृद्धि का लाभ मिलेगा। शिक्षा विभाग ने स्पष्ट कर दिया है कि शिक्षकों को ये प्रशिक्षण लेना अनिवार्य है, इसका असर उनके वेतन पर पड़ सकता है। इस संबंध में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों और संबंधित जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों को लेटर जारी करते हुए निर्देश दिया है, जिसमें साफ-साफ कहा गया है कि ट्रेनिंग पूरा नहीं करने वाले शिक्षकों को सालाना इंक्रीमेंट नहीं होगा। दिए गए आदेश की माने तो स्पष्ट कर दिया गया है कि व्यावसायिक विकास योजना के अंतर्गत शिक्षकों के व्यावसायिक विकास के लिए राज्य के सरकारी विद्यालयों में कार्यरत सभी शिक्षकों को शिक्षा विभाग की ओर से संचालित चरणवार सेवाकालीन आरंभिक आवासीय प्रशिक्षण लेना अनिवार्य है। इसका संचालन राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद द्वारा सरकारी अध्यापक प्रशिक्षण महाविद्यालयों पटना बीपाड एवं गया बीपाड में किया जा रहा है। वहीं प्रशिक्षण कार्यक्रम 3 जुलाई से लगातार चलाया जा रहा है। अब तक 6 लाख शिक्षकों ने विभिन्न स्तर पर प्रशिक्षण प्राप्त किया है, लेकिन ऐसे भी शिक्षक हैं जिन्होंने अब तक प्रशिक्षण नहीं लिया है, जिसके बाद वे पूरी तरह से शिक्षा विभाग के घेरे में आ गए हैं। इसके मद्देनजर अपर मुख्य सचिव ने निर्देश दिया है कि 3 जुलाई से अब तक प्रशिक्षण नहीं लेने वाले शिक्षकों को चिन्हित कर 30 जून तक अनिवार्य रूप से उनका प्रशिक्षण कराएं। प्रशिक्षण नहीं लेने वाले शिक्षकों को वार्षिक वेतन वृद्धि पर रोक के आदेश दिए गए हैं। हालांकि प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद संबंधित शिक्षकों को निर्धारित तिथि वेतन वृद्धि का लाभ पुनः दे होगा। तो इस तरह से देखें तो शिक्षा विभाग के नए अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने जब से शिक्षा विभाग की कमान संभाली है तब से वह फुल एक्टिव मोड में है। इससे पहले उन्होंने शिक्षकों के लंच ब्रेक, स्कूलों के निरीक्षण समेत कई मामलों को लेकर के आदेश जारी कर दिया है। ऐसे में एक और आदेश जारी किया गया है, जिसके बाद से शिक्षकों की टेंशन बढ़ गई है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।